हलो गाइज वेलकम टू आवर चैनल वेलकम इन सार्च में ओल इन वन दुनिया आपका आपके के चैनल में स्वागत हैं जी तो आज बात करेंगे स्टोक मार्केट और मार्केट से जुड़ी कुछ अपडेट की जो डेली लाइफ के लिए ज़रूरी है तो चलिए करते हैं वी अपन होई वी से जाल नो सो तीज पोजिटीव ओपनी ओ जो क्लोष हूए बी से जाल नो सो चब एस जो क्लोजिंग भी तो बी पोजिटीव रही बीस पॉएंट बढ़कर निफ्टी की मार्केट क्लोज हूए और देश्यों की बात करें तो तो पॉएंट जीडो नाइन फ 750 और जिस प्रहेंट पर संट्ट की मार्किट ओपन मुन ब्रपण द पॉजिटिव रही यहनकी closing भी उसकी positive रही रेशों की बात करें तो point 048% positive रही sensex की market FIA की बात करें तो इन्होंने आज जो purchase की है वो 19,273 क्रोड की की है जबकि जो sale की है वो 14,562 क्रोड की है जो net margin ये gap निकला है positive निकला है 4711 क्रोड की ज़्यादा खरीदारी की गई है FIA की तरह से DIA की बात करें तो इन्होंने जो purchase की है वो 8,697 क्रोड की की है जबकि जो sale हुई है वो 9,656 क्रोड की की है जो net margin ये निकला है gap निकला है वो negative निकला है 969 क्रोड की ज़्यादा विक वाली की है आज दी आये ने जी तो आगे हम चलते हैं मार्किट की और पहला फर्स्ट हमार टोपिक है पेट्रोल डीजल पेट्रोल है 98 पर प्रति लीटर वही डीजल है 91 पर प्रति लीटर गोल्ड वसी सिल्वर की बात करें गोल्ड कर जो प्राइज है वो 61,150 है प्रति दस ग्राम सिल्वर का है 31,550 परति केजी के इसाब से मार्किट प्राइज में अविलेबल है LPG वसी CNG की बात करें LPG का जो प्राइज है वो 932 परति सी लेंडर है CNG का जो प्राइज है वो 75 पर परति केजी है डोलर वसी दूपीज की बात करें तो एक UST डोलर बदाबर सहतर यासिर पर अरती पैसे के जी तो यह थी कुछ अपडेट स्टोक मार्केट और मार्केट से इलेटेड होप सो यह वीडियो आपके लिए इंफोर्मेटिव दाई होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी ल कोची